चंपारण पुलिस वैश्विक महामारी कोरोना में एक तरफ पूरी मुस्तैदी के साथ लोगों को सरकारी गाइडलाइन पालन कराते हुए कोरोना का ग्राफ कम करने में बड़ी भूमिका निभा रही है। वहीं अवैध कार्य करने वालों के खिलाफ भी लगातार अभियान चलाकर उनके मंसूबे पर पानी फेरते हुए सलाखों के पीछे डालने में भी तनिक देर नहीं लगा रही है। इसी कड़ी में मंगलवार को चंपारण के दनुआ घाटी स्थित एक लाइन होटल से छापेमारी कर दो प्लास्टिक के बोरी में छुपा कर रखे 10-10 किलोग्राम डोडा को जब्त करते हुए दो व्यक्ति को न्यायिक हिरासत में लिया गया। इस संबंध में थाना प्रभारी विनोद तिर्की ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि उक्त होटल में बड़े पैमाने पर लगातार नशे का कारोबार संचालित किया जा रहा है। वरीय पुलिस पदाधिकारी की सूचना के आलोक में चंपारण पेट्रोलिंग गश्ती दल को होटल पर निगाह रखने का निर्देश दिया गया। मंगलवार को दिन के तीन बजे के करीब होटल के पास खड़ी एक ट्रेलर वाहन के चालक और उपचालक से पूछताछ के दौरान चालक के घबराहट को देखते हुए ट्रेलर के कैबिन की जांच करने पर कैबिन के अंदर तीन किलोग्राम डोडा का बुरादा बरामद हुआ है, जिसे विधिवत जब्त किया गया। तथा ट्रेलर चालक बलजीत सिंह, पिता स्वर्गीय लखविंदर सिंह, ग्राम नाईबाड़ा, थाना पात्रा, जिला पाटियाला, पंजाब। वहीं खलासी विकर सिंह, पिता स्वर्गीय जरनार सिंह, ग्राम तखीपुर, थाना लौंगवाल, जिला संगरूर, पंजाब को विधिवत गिरफ्तार किया गया। वहीं होटल का व्यक्ति जंगल और मौके का लाभ उठाकर भागने में सफल रहा, जिसकी तलाशी की जा रही है। वहीं इस संबंध में चंपारण थाना कांड संख्या 204 ऑब्लिक इक्कीस दिनांक 25 पाँच 2021 धारा 414 ऑब्लिक चौंतीस भादवी और 17 सी 18 सी एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। वी Time News के लिए चंपारण से प्रमोद सोनी की रिपोर्ट।